कहानी एक छोटे से गांव के एक साधु और लालची किसान की है। साधु गांव वालों के बीच ने के लिए बहुत प्रसिद्ध थे और उनके ज्ञान ने लोगों को सच्चे मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित किया। एक दिन लालची किसान ने साधु से मिलकर कहा, भगवान ने तुम्हें इतना ज्ञान क्यों दिया है? मैं इसे सोने और चांदी में बदलना चाहता हूं। साधु ने मुस्कुराते हुए कहा, लालच मनुष्य को बुरी तरह परिभ्रमित कर सकता है। तुम्हारा इच्छा पूरी होगी, परंतु लालच में हम अक्सर सच्चे लाभ को भूल जाते हैं। लालची किसान ने यह सुनकर हंसते हुए कहा, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे सोने और चांदी की तलाश है। साधु ने समझाया, जिंदगी का सबसे बड़ा धन सत्य और नेतृत्व है, जो हमें अच्छे और सही रास्ते पर चलने में मदद करता है। सोने और चांदी तो धूप में भी छिप जाते हैं, परंतु ज्ञान का प्रकाश हमें हमेशा मार्गदर्शन करता है। लालची किसान ने आखिरकार साधु की बातों को सुना और अपनी लालची इच्छा को त्याग दिया। उसने समझा कि वास्तविक समृद्धि ज्ञान और सत्य में ही है। इसके बाद लालची किसान ने साधु से गुरुदक्षिणा दी और सत्य की प्राप्ति के लिए उसके मार्गदर्शन में रहने का निर्णय लिया। उसने समझा कि जीवन में सच्चा धन उसके आत्मा की शुद्धता में है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि लालच हमें अच्छे और सही मार्ग से हटा सकता है और सच्चे धन की प्राप्ति आत्मा के सत्य में है। इसलिए हमें अपनी इच्छाओं को सावधानीपूर्वक चुनना चाहिए और सद्गुरु के मार्गदर्शन में चलना चाहिए।